मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर रखें नजर।
नमस्ते दोस्तों, Skymet वेदर में आपका स्वागत है। मेरा नाम महेश पलावत है। आज हम बात करेंगे कि अगले कुछ दिनों के दौरान क्या-क्या वेदर एक्टिविटी होने वाली है और सबसे बड़ा विषय ये इस समय लोगों के जहन में उठ रहा है कि एक जो चक्रवाती तूफान है, यानी कि टाइफून कह सकते हैं उसको या साइक्लोन कह सकते हैं, नोरू, जो वियतनाम में काफ़ी ज़्यादा तबाही मचा चुका है और वो आगे बढ़ रहा है, उसका असर बंगाल की खाड़ी पर आते आते क्या देखने को मिलेगा और भारत पर क्या असर रहेगा, इस पर भी डिस्कस करेंगे। और इस समय क्या वेदर एक्टिविटी हो रही है और मानसून की क्या चाल है, इसके बारे में भी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। तो आप देखिए कि ये जो सैटेलाइट पिक्चर है, इसमें आप देखेंगे कि केवल दक्षिण भारत में और पूर्वी भारत के कुछ इलाकों में, मध्य भारत में यहीं पर हल्के फुल्के बादल हैं और ज्यादातर पंजाब, हरियाणा, पहाड़ों के साथ साथ पश्चिमी उत्तर प्रदेश और राजस्थान के ज्यादातर इलाके लगभग शुष्क बने हुए हैं, क्योंकि मानसून अब विदाई की तरफ अग्रसर हो रहा है और जो वेदर सिस्टम बने हुए हैं, आप देखिए एक एंटी साइक्लोन यानी विपरीत चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र है जो राजस्थान के ऊपर बना हुआ है। एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन है जो नॉर्थ वेस्ट अरेबियन सी पर है, लेकिन इसका कोई भी असर भारत के भूभाग पर दिखाई नहीं देने वाला है। एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन है जो बंगाल की खाड़ी में है, ट्रफ रेखा इस तरह से आ रही है। एक जो, जो साइक्लोन है यानी समुद्री तूफान नोरू, वो अब आगे बढ़ता हुआ यानी थाईलैंड से भी आगे आते हुआ और ये एक लो प्रेशर एरिया में तब्दील हो जाएगा और यही आगे बढ़ेगा और यहाँ पर आकर के फिर से साइक्लोनिक सर्कुलेशन बनेगा एक अक्टूबर के पास आसपास और दो या तीन अक्टूबर के आसपास यहाँ आकर के लो प्रेशर एरिया में तब्दील हो जाएगा और आगे बढ़ेगा। अब वो बात की बात है, उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो इस समय देखते हैं कि पहाड़ों पर क्या मौसम रहने वाला है। तो जम्मू कश्मीर, गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, इन सारे इलाकों में मौसम लगभग शुष्क रहेगा। एक दो स्थानों पर हल्की बौछारें ही देखने को मिलेंगी। और अगर बात करें हम उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड में भी कोई खास वेदर एक्टिविटी हमें दिखाई नहीं दे रही है। यहाँ पर भी जो बारिश है वो ना के बराबर होगी, बहुत हल्की बारिश होगी। कम से कम पाँच तारीख तक हमें उम्मीद दिखाई नहीं दे रही कि यहाँ पर किसी भी तरह की मौसमी गतिविधि ऐसी हो जो लोगों को परेशान करे। तो यानी कि अगर आपको कहीं पर भी, जैसे केदारनाथ, बद्रीनाथ, हेमकुंड, कहीं पर भी अगर जो पहाड़ों पर यात्रा करनी है तो आप निश्चिंत होकर के जा सकते हैं। और बाकी जो तीर्थ स्थल हैं और जो पर्यटक स्थल हैं वहां पर भी आप जम्मू कश्मीर, हिमाचल, लद्दाख या उत्तराखंड में जा सकते हैं। किसी भी तरह की आपको परेशानी नहीं देखने को मिलेगी। पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और राजस्थान के ज्यादातर इलाके पूरी तरह शुष्क रहेंगे। आसमान लगभग साफ रहेगा, हल्के फुल्के बादल छा सकते हैं और तापमान अब बढ़ेंगे। और जैसे हम जानते हैं कि अक्टूबर के महीने में जो राजस्थान के पश्चिमी जिले हैं और गुजरात है, इसमें सेकंड समर आ जाती है, यानी कि तापमान बढ़ जाते हैं क्योंकि उस समय आसमान साफ होता है, वेस्टर्न डिस्टर्बेंस अपना जो रंग है वो यहाँ तक नहीं दिखा पाते। तो वेदर एक्टिविटी नहीं होने के कारण और आसमान साफ होने का कारण और तेज धूप के कारण जो तापमान बढ़ जाते हैं। तो उसी तरह से आप देखेंगे पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, राजस्थान में जो मौसम शुष्क रहेगा और तापमान थोड़े से बढ़ेंगे। हालाँकि उमस में धीरे धीरे कमी आना शुरू हो जाएगी और ये जो अक्टूबर का पहला सप्ताह है तब तक यानी कि मौसम पूरी तरह शुष्क हो जाएगा और जो मानसून की विड्रॉल लाइन है वो और आगे बढ़ेगी। और अक्टूबर के शुरुआती दौर में हमें उम्मीद है कि हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, उत्तराखंड के कुछ भागों के साथ साथ पश्चिमी उत्तर प्रदेश, दिल्ली और राजस्थान के साथ साथ पश्चिमी मध्य प्रदेश और गुजरात के कई इलाकों से मानसून विदाई ले लेगा। और ये एंटी साइक्लोन के कारण जो उत्तर पश्चिमी हवाएँ चल रही हैं ये मौसम को साफ बनाए रखेंगी। अभी उत्तर प्रदेश में बारिश की संभावना ना के बराबर है। बिहार में भी अगले दो या तीन दिनों के दौरान हल्की फुल्की बारिश की गतिविधियां हो सकती हैं, बहुत ज्यादा भारी बारिश नहीं है। झारखंड में और पश्चिम बंगाल के पूरे इलाकों में भी हल्की फुल्की बारिश की गतिविधियां हैं। और सबसे बड़ी बात है कि ये जो साइक्लोनिक सर्कुलेशन है इसके बाद लो प्रेशर एरिया बनेगा तो गंगे पश्चिम बंगाल में और जो पश्चिम बंगाल के मध्य इलाके हैं वहां पर जो पूजा सेलिब्रेशन है वहां थोड़ी सी बारिश दिक्कत दे सकती है, यानी कि तेज बारिश कई इलाकों में हो सकती है। वर्धमान से लेकर के ये कोंटई, डायमंड हार्बर, चौबीस परगना, कलकत्ता, पुरुलिया, बांकुरा, ये सारे इलाके बारिश देख सकते हैं, शांति निकेतन वगैरह। और उसी तरह से झारखंड, बिहार, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा के कई इलाकों में बारिश की संभावना नजर आ रही है। मध्य प्रदेश में अभी बारिश की संभावना अगले दो तीन दिनों तक नहीं है और ये अक्टूबर के पहले सप्ताह में ही ये जब लो प्रेशर एरिया बनेगा तब यहाँ बारिश की गतिविधियां शुरू होंगी। तो अभी मध्य प्रदेश, राजस्थान ये सारे इलाके लगभग शुष्क रहेंगे। गुजरात के कुछ इलाकों में अब बारिश की गतिविधियां जारी रहने वाली हैं, खास करके पूर्वी जिलों में बारिश होगी और ये बारिश की गतिविधियां लगातार जारी रहेंगी, यानी कि हल्की फुल्की रहेगी और ये पांच और छह अक्टूबर के आसपास यहाँ पर बारिश बढ़ सकती है, उससे पहले बारिश ज्यादा नहीं बढ़ेगी। और अभी छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड, बिहार ये सारे इलाके लाइट टू मॉडरेट रेन देखेंगे। विदर्भ के कुछ इलाकों के साथ साथ हल्की फुल्की बारिश होगी, लेकिन मध्य महाराष्ट्र में सांगली, सतारा, कोल्हापुर, सिंधुदुर्ग, रत्नागिरी ये जो इलाके हैं ये बारिश ज्यादा देखेंगे। सांगली, सतारा, कोल्हापुर, परभनी, उस्मानाबाद इन इलाकों में थोड़ी तेज बारिश भी हो सकती है अगले दो तीन दिनों के दौरान। और उसी तरह से पुणे वगैरह में भी लाइट टू मॉडरेट रेन हो सकती है। नासिक, जलगांव, मालेगांव इन इलाकों में हल्की बारिश हो सकती है और मुंबई, थाने, दहानू में भी लाइट टू मॉडरेट रेन अगले दो तीन दिनों तक रहेगी। और मानसून अभी फिलहाल यहाँ से अक्टूबर के सेकेंड वीक तक विदाई नहीं ले पाएगा, क्योंकि जो नया वेदर सिस्टम है वो यहाँ तक पहुंचेगा। और अगर हम बात करें अब दक्षिण भारत में तो तेलंगाना, आंध्र प्रदेश ये सारे इलाके बारिश देखेंगे। तमिलनाडु और साउथ इंडिया, कर्नाटका में भी बारिश की गतिविधियां अच्छी हो सकती हैं। और ये जो वेदर सिस्टम हम कह रहे थे, जो लो प्रेशर एरिया बनेगा वो इस तरह से आगे बढ़ सकता है, यानी कि यहाँ से ये जब लो प्रेशर एरिया आगे आएगा तो यहाँ पर आकर के साइक्लोनिक सर्कुलेशन बन जाएगा और इधर आते आते लो प्रेशर बनेगा और ये इस तरह से आगे जा सकता है। और अभी जो बारिश की गतिविधियां हैं वो बिहार से लेकर के ये ये इलाका हो गया और ये मद यहाँ से।
यानी कि दक्षिणी कर्नाटका ये सारे इलाकों को कवर करेगा और ये गडग हो गया, धारवाड़ है, कोप्पल है, ये जो इलाके हैं आंतरिक कर्नाटका के, यहाँ पर भी बारिश होगी। बेंगलुरु, चामराजनगर, मैसूर, यहाँ पर भी बारिश होगी और तमिलनाडु के कई इलाकों को अब अच्छी बारिश देखने को मिलेगी। केरल में हालांकि बारिश की गतिविधियां थोड़ी सी कम रहेंगी और बाद में दो दिनों के बाद विदर्भ, मराठवाड़ा में भी बारिश की गतिविधियां थोड़ी सी कम होने की संभावना नजर आ रही है। तटीय कर्नाटका में भी बारिश कम रहेगी, लेकिन बाकी इलाके अच्छी बारिश देखेंगे। यानी पूर्वी भारत और ये छत्तीसगढ़ से लेकर के दक्षिण भारत में बारिश की गतिविधियां अभी फिलहाल जारी रहने वाली हैं और पूर्वोत्तर राज्यों में भी हल्के से मध्यम की बारिश की गतिविधियां जारी रहेंगी। और ये जो लो प्रेशर एरिया है, ये इसका असर दो और तीन तारीख को ईस्ट इंडिया में दिखाई देगा और चार से सात अक्टूबर के बीच में ये धीरे धीरे जब आगे बढ़ेगा तो उस समय उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश के साथ साथ महाराष्ट्र के कई जिलों में बारिश होगी। पाँच, छः और सात तारीख को हो सकता है कि दिल्ली और पूर्वी राजस्थान और पूर्वी गुजरात में भी बहुत अच्छी बारिश दे। यानी कि ये जो सिस्टम है, जैसे हम पहले बता रहे थे कि जो पश्चिमी हवाएं इनको रोक देती हैं, अगर कोई हल्का वेदर सिस्टम होता है, ये लो प्रेशर एरिया नहीं बनता, केवल साइक्लोनिक सर्कुलेशन रहता, तो ये आगे नहीं बढ़ पाता, ये जो पश्चिमी हवाएं ये हावी हो जाती। लेकिन ये क्योंकि ये रेमिनेंट्स है, यानी कि अवशेष है साइक्लोन नोरू के, जो आगे बढ़ेंगे और लो प्रेशर एरिया, क्योंकि यहाँ तक ये जमीन में आके कमजोर हो जाएगा, लो प्रेशर एरिया बन जाएगा, लेकिन जैसे ही यहाँ पर ये समुद्र में आएगा तो इसको फिर से मॉइस्चर फीड मिलेगी और जब मॉइस्चर फीड मिलती है किसी भी वेदर सिस्टम को तो वो सशक्त हो जाता है और वो ताकत ले लेता है और वो अंदर आएगा। जब अंदर आते आते कमजोर होकर ये मध्य प्रदेश तक आएगा तो काफी कमजोर हो जाएगा, लेकिन फिर भी ये दिल्ली, हरियाणा के कुछ इलाकों, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के साथ साथ पश्चिमी मध्य प्रदेश और पूर्वी राजस्थान और पूर्वी गुजरात, इन इलाकों में पाँच और छह तारीख के बीच में और हो सकता है सात तारीख तक अच्छी बारिश दे जाए और वो बारिश की गतिविधियां काफी अच्छी यानी कि मॉडरेट हो सकती है, एक दो हैवी स्पेल भी हो सकते हैं, उसमें हम नजर रखे हुए हैं, लगातार इस पर हम अपडेट देते रहेंगे और ये फोरकास्ट हो सकता है कि इसमें थोड़ी बहुत तब्दीली होती रहे। तो कभी-कभी ये कमेंट आते हैं कि आपने तो ये बोला था कि ये यहाँ तक आएगा, ये अब यहीं पर रह गया, आपका फोरकास्ट गलत है। तो ये क्या होता है कि जैसे ही जो मौसमी गतिविधियां जो चेंजेज होते हैं उसमें, तो उस पर वो भी नजर रखनी पड़ती है और इसीलिए लगातार वीडियो बनाए जाते हैं। अगर ऐसा ही होता कि हम एक महीने का पूरा फोरकास्ट देके छोड़ देते तो उसमें जो तब्दीलियां होती हैं वो आपको पता नहीं लगता, इसीलिए हम कोशिश करते हैं कि लगातार अपडेट देते रहें और जो भी चेंजेस हैं वो अगले वीडियो में उसको शामिल कर लें। Skymet वेदर में अभी के लिए इतना ही।
मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर रखें नजर।